हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से चैनल में। दोस्तों, हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा इस समय सोशल मीडिया में यदि आप एक्टिव हैं तो आपने इस समय करंट मुद्दा जो काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट में चल रहा है वो है आपका sandeep Maheshwari जी और vivek bindra जी का इशू। यदि आपको इसके बारे में नहीं पता तो मैं आपको यहाँ पर पूरी जानकारी बताता हूँ। देखिए, सबसे पहले sandeep Maheshwari जी का जैसे आप देख रहे हैं उनका एक शो चलता रहता है बिजनेस मास्टरी की, लगातार वीडियो डाल रहे हैं और साथ ही जो अपना बंद कमरे में एक सेमिनार भी करते रहते हैं, बच्चों को बुलाकर उनकी समस्याएं सुनते हैं, उनका सोल्यूशन देते हैं कि आखिर कैसे क्या करना है। तो उनका एक लगभग सात आठ दिन पहले एक वीडियो आता है sandeep Maheshwari जी का स्कैम को लेकर। वो उस पर क्या कहते हैं, दो तीन लड़के होते हैं जो ये क्लेम करते हैं कि हमें एक बड़े बड़े यूट्यूब चैनल है जो बड़े बड़े बिजनेस के हमें सपने दिखाते हैं और हम सब कोर्स हमें परचेज़ करने के लिए कहते हैं, और यदि हम इंटरेस्टेड होते हैं तो फ़ोन कॉल कर करके आपको इतना मतलब ए, क्या कहते हैं मोटिवेटेड कर देंगे कि आप उस कोर्स को लेने के लिए मजबूर हो जाते हैं। मतलब आपको मेंटली इतना ए, समझा लिया जाता है, आपको सेटिस्फैक्ट कर दिया जाता है। तो आप क्या करते हैं, लगभग उसमें पाँच पाँच हज़ार से कोर्स से लेकर लगभग पचास पचास हज़ार हज़ार तक के कोर्स वहाँ पर बिक रहे हैं, उन बच्चों के द्वारा ये क्लेम किया गया है। देखिए, न मैंने ऐसे कोर्स आज तक, न मुझे इंटरेस्ट है सब चीज़ों में। देखिए, आप लोगों को एक चीज़ समझिए, जिस चीज़ की वैल्यू आपके हाथ में नहीं है या आपके क्रिएटिव माइंड में नहीं है उसका कोई मतलब नहीं है। कहने का मतलब ये है कि आप रुपए दे रहे हैं, यदि आपको कुछ हाथ में नहीं मिल रहा है, यानी आपको क्या कहते हैं कोई चीज़ ऑब्जेक्ट के रूप में नहीं दिख रही है, तो आप उसकी वैल्यू आपको सोच समझ के लगानी है, क्योंकि आज के समय में ये सब चीज़ें काफ़ी ज़्यादा फ्रॉड चल रहा है। तो उसमें दो तीन लड़के क्लेम करते हैं कि हमें पचास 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 हज़ार का कोर्स बेचा जा रहा है, उस कोर्स में कुछ नहीं रहता है। तो यहाँ पर इसके माध्यम से sandeep Maheshwari जी डायरेक्ट क्या कहते हैं, यहाँ पर बड़े बड़े यूट्यूब चैनल जो कि अपने बिजनेस के कोर्स चलाते हैं पचास पचास हज़ार तक के, उनको टारगेट करते हैं। उसमें वो vivek bindra जी का नाम नहीं लेते हैं। उसके बाद एक post, community post Sandeep Maheshwari ji के द्वारा की जाती है, जिस पर वो डायरेक्ट vivek bindra जी का नाम लेकर कहते हैं कि आप मुझे थ्रेटन क्यों कर रहे हैं, धमकियाँ क्यों दे रहे हैं और अपने अधिकारियों को या अपने कर्मचारियों को मेरे घर पर क्यों भेजा है जबकि मैंने आपका नाम भी नहीं लिया था। तो इसके बाद क्या होता है, sandeep Maheshwari जी फिर दोबारा वीडियो बनाते हैं, उस पर वो डायरेक्ट क्लेम करते हैं कि vivek bindra जी जो कर रहे हैं वो सही नहीं है। इसके बाद क्या होता है, वो उस इसमें भी वो काफ़ी ज़्यादा क्लेम करते हैं कि बच्चे को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, इतने बड़े बड़े कोर्स चलाते हैं, आखिर ये कैसे कर रहे हैं, और इन सबको जोड़ा जाता है एमएलएम स्कीम के तहत। एमएलएम स्कीम आपको पता होगा, चिट फंड के माध्यम से आपको एक पिरामिड के रूप में एक बिजनेस मॉडल होता है पिरामिड रूप का। इस पर क्या होता है, जैसे आप लोग देखते होंगे एमएलएम वाले कई होते हैं कि मैं आपको जोड़ रहा हूँ, आप अगले तीन लोगों को जोड़िए, उससे आपको कमीशन आएगा, और वो अगले तीन लोगों को जोड़ेंगे तो उसको उनसे कमीशन आपका लगातार बन रहे बनता रहेगा। इसका मतलब ये होता है एमएलएम स्कीम इसे कहा जाता है, जो कि एक फ्रॉड की कैटेगरी में आती है। ज़्यादातर सब नहीं आती हैं, लेकिन 80 से 90 परसेंट स्कीमें सब फ्रॉड होती हैं। तो ये सब चीज़ें होने के बाद क्या होता है, इसके बाद vivek bindra जी का रिप्लाई आता है, वीडियो आता है, लगभग दो दिन पहले शायद आता है, जिसपे वो टेन डे एमबीए प्लान भी कर रहे हैं, दस दिन में आपको एमबीए सिखाएंगे वो। अब ये बात तो मेरे कभी समझ में नहीं आती है कि आखिर जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी हैं, आईआईटी हैं, आईआईएम हैं, वो सब बेवकूफ़ हैं, वो दो दो साल का कोर्स चला रही हैं, इतना पैसा ले रही हैं, वो सब बेवकूफ़ हैं। दस दिन में आप एमबीए कर सकते हैं, पता नहीं कैसे क्या कर सकते हैं, मैं नहीं बता सकता हूँ। तो उस पर vivek bindra जी पहला वीडियो उनको, लेकिन पेड ग्रुप होता है, पेड यानी उसे बनाते हैं फ्री बच्चों के लिए, लेकिन अपने एप्लीकेशन पर, पेड नहीं रहता है, फ्री रहता है, लेकिन एप्लीकेशन पर। लेकिन वो पहला वीडियो इसका क्या करते हैं, यूट्यूब पर लाते हैं पब्लिकली। क्यों लाते हैं? क्योंकि उस पर पहले वो आधा घंटा लगभग sandeep Maheshwari जी का जवाब देते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, ये सब चीज़ें हैं, आप गलत आरोप हम पर लगा रहे हैं, ये सब चीज़ें वो कहते हैं। और sandeep Maheshwari जी को ये भी कहते हैं वो कि आप जो इमेज बीस बीस हज़ार की बेचते हैं, ये भी तो एक स्कैम है, क्योंकि इमेज की कीमत पंद्रह बीस रुपये होती है, फ़ोटो खींचते हैं बस हो गया। आपको पता होगा sandeep Maheshwari जी का जो मेन बिजनेस है वो इमेज बाज़ार डॉट कॉम उनकी एक वेबसाइट है, उसके माध्यम से वो बिजनेस करते हैं। लेकिन आज तक वो अपने यूट्यूब चैनल पर कभी उन्होंने इसका एडवर्टाइजमेंट नहीं किया है, जो कि उनकी बहुत ही अच्छी बात है। ना आज तक उनका चैनल मोनेटाइज हुआ है, ना एड्स उसमें आते हैं। ये सब चीज़ें समझ सकते हैं। sandeep Maheshwari जी का अलग ही लेवल है अपना इस केस पे, जो वो मोनेटाइज नहीं किए हैं। और यूट्यूब की दुनिया में सबसे बड़ा यूट्यूब चैनल है मोटिवेशनल स्पीकर्स में sandeep Maheshwari जी का, लगभग दो दशमलव आठ करोड़ लोग उसके सब्सक्राइबर हैं उनके चैनल के। और vivek bindra जी का भी चैनल काफ़ी बड़ा है, उनके भी लगभग दो करोड़ प्लस सब्सक्राइबर हो चुके हैं। तो vivek bindra जी जब ये रिप्लाई कर देते हैं और वो कहते हैं कि मैं आपको डायरेक्ट कहता हूँ, अभी तक तो मैं शांत था, लेकिन अब मैं आपको जवाब दूंगा। अब देखिए मेरी टीम आपके आपके खिलाफ क्या एक्शन लेती है, ये सब चीज़ें वो vivek bindra जी कहते हैं। अब वो देखिए डिपेंड करता है आप किस किसकी तरफ हैं। sandeep Maheshwari जी की तरफ हैं तो आप तो समय sandeep Maheshwari जी का पॉइंट ऑफ व्यू सही लगेगा, यदि आप vivek bindra जी की तरफ हैं आपको उनका पॉइंट ऑफ व्यू सही लगेगा। उसके बाद क्या होता है, दूसरा वीडियो भी उनका टेन डे एमबीए वाला यूट्यूब पर आता है और उस पर भी वह कई बातें कहते हैं sandeep Maheshwari जी के लिए। उसके बाद कल रात को लगभग ग्यारह बजे के आसपास sandeep Maheshwari जी का एक वीडियो आता है, जिस पर वह काफ़ी ज़्यादा रूल्स एंड रेगुलेशन जो भारत सरकार द्वारा बनाए गए हैं उनकी बात करते हैं। लगभग उन्नीस सौ अस्सी के दशक में एक रूल आता है आरबीआई की तरफ से, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से आता है। उसके बाद उस पर संशोधन होकर 2021 पे भी एक रूल आता है जिसके माध्यम से इन सब चीज़ों को भारत सरकार के द्वारा फ्रॉड की कैटेगरी में रखा गया है। आप उन सबको यदि देखना चाहते हैं तो आप sandeep Maheshwari जी के उसमें जाकर भी देख सकते हैं। मैं आपको यहाँ भी स्क्रीन में आप देख सकते हैं, मैं आपको उनके रूल्स रेगुलेशन होगा तो ए, कमेंट बॉक्स में लिंक मैं आपको दे दूंगा। तो ये सब चीज़ें आप समझ सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा मुद्दा चलता है। sandeep Maheshwari जी इस वीडियो के माध्यम से कहते हैं कि ये सब चीज़ें फ्रॉड हैं और वो एक हैशटैग भी चलाते हैं stopvivekbindra। क्यों चलाते हैं? क्योंकि उनका मानना है कि यदि हम इसे समय रहते उजागर नहीं करेंगे तो ये लोग भी भारत में ऐसे ही फ्रॉड करके विदेशों में जाकर बस जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर आपको पूरा मुद्दा मुझे उम्मीद है समझ में आ गया होगा। आप अपना कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपना भी बताइएगा कि आप क्या सोचते हैं इस टॉपिक के बारे में और आप किसको सपोर्ट करते हैं। देखिए रही बात मेरी बात, देखिए दोनों पक्ष अपने अपनी जगह सही हैं। मेन बात यह है कि vivek bindra जी जिस मॉडल पर चल रहे हैं, यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी बात यह है क्या वो भारत के कानून के आधार पर सही है या नहीं, उनको ये साबित करना है। इसके अलावा कोई देखिए मुद्दा नहीं, सबको अपना अपना धंधा कर रहा है। डिपेंड करता है जिस देश पे हैं वहाँ का जो कानून है उसके आधार पर सही है या नहीं, मुद्दा ये है। अरे बस sandeep Maheshwari जी की देखिए वो, वो क्योंकि यूट्यूब से कुछ कमाते नहीं तो उन्हें टेंशन भी किसी बात की नहीं रहती है, वो जिससे नहीं उसी से खुला लड़ने के लिए तैयार रहते हैं, यानी बातों से, ये नहीं कि वो गलत पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये सब चीज़ें हैं, डिपेंड करता है आप किस मेंटेलिटी के हैं, आप किस पक्ष के हैं। ज़रूर अपना कमेंट बॉक्स में मुझे सुझाव दीजिएगा आप किसकी तरफ है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।